गुड इवनिंग दोस्तों, आज अपन इस क्लास के अंदर डिस्कस करेंगे फर्स्ट पेपर के जो 1st grade का जो फर्स्ट पेपर है उसके अंतर्गत Science का जो पार्ट है उसके अंदर एक छोटा सा पॉइंट डाल रखा है tissue या ऊतक सिलेबस के अंदर। देखो वो वैसे दोस्तों देखते हो तो tissue या ऊतक एक Science का बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक होता है। सब्जेक्ट के अंतर्गत इसको पूरा डिटेल से डिस्कस करते हैं। आप यदि इसको थोड़ा डिटेल से पढ़ना चाहते हो तो मेरी आप प्लेलिस्ट के अंतर्गत सब्जेक्ट में जा कर के प्लेलिस्ट में tissue डालोगे तो वहाँ से डिटेल से डाल रखा है। यहाँ पर 1st grade के फर्स्ट पेपर के हिसाब से मैं मेन मेन जो मैं क्वेश्चंस बताता हूँ, क्योंकि अभी 1st grade के जो एग्ज़ाम की डेट है वो बहुत ज़्यादा नज़दीक है, इतना टाइम नहीं होता है स्टूडेंट के पास कि अपने इसको पूरा डिटेल से पढ़ ले। तो इसके मैं मेन मेन आपको बड़े बड़े क्वेश्चंस बताता हूँ जो इसके अंदर आते हैं। देखो सबसे पहले अपन बात करते हैं दोस्तों, tissue क्या होता है, क्या मतलब होता है। जैसे सेल है, कोशिका है, और कोशिका से क्या बनते हैं, ऊतक बनता है, और ऊतक से क्या बनते हैं, अंग बनता है, और अंग से क्या बनता है, तंत्र बनता है, और तंत्रों से क्या बनता है, शरीर बनता है, पूरा बॉडी बनता है। देखो यदि अपन बात करें सेल, सेल से ऊतक, ऊतक से अंग, अंग से क्या बनता है, तंत्र, और तंत्र से क्या बनता है, शरीर बनता है। जब कोशिकाएं आपस में मिल जाती है तो उसे क्या कहते हैं, ऊतक कहते हैं। ऊतकों के समूह को क्या कहते हैं, अंग कहते हैं, और अंगों के समूह को क्या कहते हैं, तंत्र कहते हैं, और तंत्रों के समूह को क्या कहते हैं, शरीर कहते हैं। अब देखो इसके अंतर्गत अपन जो टॉपिक डिस्कस करेंगे वो कौन सा डिस्कस करेंगे, ऊतक करेंगे। तो यदि आपको पूछे कि ऊतक क्या चीज है, तो ऊतक क्या चीज है, ऊतक कोशिकाओं का ग्रुप है। और कैसी कोशिकाओं का ग्रुप, कोशिकाएं देखो समान भी हो सकती है, असमान भी हो सकती है। समान या असमान कोशिकाएं जिनकी उत्पत्ति सेम है, जिनकी संरचना सेम है, उनके समूह को क्या कहते हैं, ऊतक कहते हैं। और ऊतकों से क्या बनता है, अंग बनते हैं, और अंग से क्या बनता है, तंत्र बनता है, तंत्र से क्या बनता है, शरीर बनता है। अब अनेकों टाइप के टिश्यूज है जिसके अंदर देखो अपन मेन मेन tissue के बारे में बात करते हैं। जैसे तंत्रिका ऊतक है, तंत्रिका ऊतक, तंत्रिका नर्व tissue होता है, तंत्रिका ऊतक। अब देखो दोस्तों क्वेश्चन आता है, ऐसा कौन सा ऊतक है जिसमें सबसे कम पुनरुद्भवन की क्षमता होती है। अपना पूरा जो नर्वस सिस्टम है, तंत्रिका तंत्र है, उस तंत्रिका तंत्र का जो tissue होता है वो नर्व tissue होता है। उसके अंतर्गत क्या होता है, रीजनरेशन पोटेंसी बहुत कम होती है, पुनरुद्भवन की क्षमता नहीं होती है, क्योंकि इसका कारण है कि इसमें सेंट्रल क्या होती है, एब्सेंट होती है। क्वेश्चन आता है कि शरीर में ऐसा कौन सा ऊतक है जिसमें पुनरुद्भवन की क्षमता नहीं होती है, कि उसमें तंत्रिका ऊतक के अंदर।
क्यों? कारण क्या होता है? सेंट्रल नहीं होती है। और तंत्रिका ऊतक के अंदर जो कोशिकाएं होती है मेनली, वो मेनली कोशिकाएं जो सेल होती है वो सेल क्या होती है? न्यूरॉन, नर्व सेल या तंत्रिका कोशिकाएं। तंत्रिका ऊतक की संरचनात्मक और क्रियात्मक जो इकाई होती है वो इकाई क्या होती है? न्यूरॉन है या तंत्रिका कोशिका होती है। और ये शरीर का क्या होता है? तंत्रिका ऊतक होता है, शरीर का मोस्ट क्या होता है? एक्टिव tissue होता है। उसमें कंडक्शन पोटेंशियल, आल और नन के नियम का पालन करने वाला ऊतक कौन सा है? तंत्रिका ऊतक है। इसमें कंडक्शन पोटेंसी है, ये शरीर के अंतर्गत एक्साइटेशन करता है, शरीर के अंतर्गत आवेग इम्पल का ट्रांसफर करने वाला ऊतक होता है। एक बॉडी के अंतर्गत बहुत इंपॉर्टेंट tissue है जो सूचनाओं को क्या करता है? ट्रांसफर करता है। तो तंत्रिका तंत्र एक्टोडर्मल tissue होता है और ये शरीर के अंदर सबसे पहले बनने वाला क्या होता है? तंत्र होता है। भ्रूणी विकास के दौरान सबसे पहले बनने वाला तंत्र कौन सा होता है? तंत्रिका ऊतक होता है। तो बहुत इंपॉर्टेंट tissue है, पूरे शरीर के अंतर्गत इसका नेटवर्क है। इस ऊतक में 100 अरब सेल होती है तंत्रिका ऊतक के अंतर्गत। तो बहुत इंपॉर्टेंट tissue होता है कौन सा? तंत्रिका ऊतक। इसके अलावा एक क्या होता है? मांसपेशी ऊतक है, मस्कुलर tissue, मांसपेशी ऊतक। ये जो मांसपेशी ऊतक होता है ये tissue क्या करता है? अपनी बॉडी के अंतर्गत क्या होता है? अपने शरीर का क्या बनता है? मेन ढांचा बनाने में रोल है। शरीर का 40 से 50% भाग किसका होता बनाता है? मांसपेशी ऊतक का बना होता है। अब शरीर में मांसपेशी ऊतक में मांसपेशियां शामिल है। इसमें देखो तीन प्रकार की रेखित, ऐच्छिक और अनैच्छिक, तीन प्रकार की मांसपेशियां है। इसमें तीन प्रकार की मांसपेशियां होती हैं, जैसे रेखित होती है, रेखित स्ट्रिप्टेड ऐच्छिक भी कहते हैं, कंकाली मांसपेशियां भी कहते हैं। एक क्या होती है? अरेखित होती है। इन अरेखित को ही क्या कहते हैं? स्मूथ कहते हैं, चिकनी कहते हैं। चिकनी मांसपेशियां और हृदय की मांसपेशियां हैं, हृदय मांसपेशियां हैं। हृदय की जो मांसपेशियां स्पेशल होती है। हृदय की मांसपेशियां संरचना में तो रेखित होती है, लेकिन क्रियात्मक रूप से क्या होती है? अरेखित या अनैच्छिक होती है, अनडिजायरेबल होती है। तो संरचनात्मक रूप से रेखित और क्रियात्मक रूप से क्या होती है? यदि अपन संरचनात्मक रूप से देखा तो कैसी होती है? रेखित होती है, और क्रियात्मक रूप से देखा तो क्या होती है? अनैच्छिक होती है। तो अपने शरीर के अंतर्गत मांसपेशी ऊतक है, इसका मेन काम होता है चलन का, गति का। शरीर का अंतर्गत गति के लिए रेस्पॉन्सिबल कौन सा ऊतक है? ये गति के लिए रेस्पॉन्सिबल ऊतक कौन सा होता है? मांसपेशी ऊतक है। अब मांसपेशी शरीर में कोई खींच जाती है उसको स्ट्रेन या क्या कहते हैं? स्ट्रेन कहते हैं। तीन प्रकार की मांसपेशियां हैं। ज़्यादा जो मांसपेशियां वो रेखित होती है। शरीर में 400 मांसपेशियां क्या होती है? रेखित होती है। 639 मसल्स है बॉडी के अंतर्गत। तो मांसपेशी ऊतक है, मैंने मांसपेशी तंत्र को पूरा डिटेल से डाल रखा है प्लेलिस्ट के अंदर, आप जाकर इसको पूरा डिटेल से डिस्कस कर सकते हो। यहाँ पर अपन सिर्फ मांसपेशी ऊतक के बारे में बात कर रहे हैं। मांसपेशी ऊतक बहुत इंपॉर्टेंट इश्यूज होता है। कोई व्यक्ति काम करता है तो लगातार क्या होती है? थक हो जाता है। कारण क्या होता है? मांसपेशी ऊतक में क्या बन जाता है? लैक्टिक एसिड बन जाता है, क्रेब्स चक्कर बीच में टूट जाता है। मांसपेशी ऊतक अपने शरीर में कंट्रोल एंड कोऑर्डिनेशन रखता है।
गति से संबंधित क्या रखता है। इसका कंट्रोल कौन करता है? सेरिबेलम करता है, अनुमस्तिष्क करता है। इसका कंट्रोल कौन करता है? अनुमस्तिष्क है। इसका सारा का सारा क्या होता है? कंट्रोल एंड कोऑर्डिनेशन करता है। किसका? मांसपेशी ऊतक का। तो शरीर के अंतर्गत तंत्रिका ऊतक है, मांसपेशी ऊतक है और कंकाली ऊतक है। अनेकों प्रकार के स्केलेटन tissue है, कंकाली ऊतक है। कंकाली जो ऊतक होता है वो क्या बनाता है? पूरा पूरा कंकाल बनाता है, ढांचा बनाता है। और इस कंकाली ऊतक के अंतर्गत मेनली क्या होती है? जिसे हड्डियाँ आती है। शरीर के अंतर्गत क्या होती है? लगभग अपन बात करें तो 206 हड्डियाँ होती है। उम्र के अनुसार क्या होती है? बदलती रहती है। जैसे युवा अवस्था के अंतर्गत 206 हड्डियाँ होती है, गर्भावस्था में 306 हड्डियाँ होती है, और बच्चा जब गर्भावस्था के बाद में नवजात बन जाता है, डिलीवरी हो जाती है, उसके बाद में 280 हड्डियाँ होती है। कंकाली ऊतक पूरा पूरा क्या होता है? बॉडी का ढांचा, फ्रेमवर्क से संबंधित ऊतक कौन सा होता है? कंकाली ऊतक होता है। <clears throat> अपने शरीर के अंतर्गत जैसे एक एपिथेलियल tissue होता है, एपिथेलियल tissue, एपिथेलियल tissue का मतलब क्या होता है? शरीर के अंतर्गत पूरी एपिथेलियम, पूरा कवर, पूरा बॉडी का कवर होता है। जैसे स्किन का tissue है, शरीर का कोई भी सॉफ्ट ऑर्गन है। अब देखो जैसे रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट की लाइन है, जैसे अपने एक्सक्रीटरी सिस्टम की लाइन है, जैसे अपन बात करें पाचन तंत्र की लाइन है, तो बॉडी के अंतर्गत अनेकों प्रकार की क्या होती है? tissue की लाइनें होती है। अपन बात करें इसके अंतर्गत अपने शरीर के अंतर्गत जैसे अपनी आहार नाल है, आहार नाल के अंतर्गत विलाई और माइक्रोविलाई वो, और रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट जहाँ पर ज़्यादा अवशोषण करना होता है, सरफेस एरिया बढ़ाना है, वो स्ट्रेटिफाइड प्रकार का क्या होता है? ऊतक होता है। अलग अलग प्रकार के tissue, जो ग्लैंडुलर tissue बॉडी के अंतर्गत ग्लैंडुलर tissue क्या करता है? जो ग्रंथिल ऊतक होता है, ग्रंथिल ऊतक, ग्रंथिल, ये ग्रंथिल ऊतक बॉडी के अंतर्गत क्या करता है? डिस्चार्ज करता है। बॉडी के अंतर्गत कोई भी हार्मोन्स है, जितने अपनी बॉडी में एक्सोक्राइन ग्लैंड है, बहिस्रावी ग्रंथियों का स्राव क्या कहलाता है? एंजाइम कहलाता है। और अंतःस्रावी ग्रंथियों का स्राव क्या कहलाता है? अपने हार्मोन्स कहलाता है। तो ग्रंथिल ऊतक का मेन काम क्या होता है? बॉडी के अंतर्गत डिस्चार्ज करना, स्राव करना। शरीर के अंतर्गत अनेकों प्रकार के ग्लैंडुलर टिश्यूज है, शरीर के अंदर अनेकों प्रकार की ग्रंथियां होती है। तो बॉडी के अंतर्गत कोई हार्मोन्स को, एंजाइम्स को डिस्चार्ज करना है तो कौन सा करता है? ग्रंथिल ऊतक करता है। बॉडी का फ्रेमवर्क और ढांचा बनाता है, कौन सा? कंकाली ऊतक बनाता है। एपिथेलियल tissue बॉडी के अंतर्गत क्या करता है? कवर बनाता है। मांसपेशी ऊतक है, बॉडी के अंतर्गत क्या करता है? गति के लिए रेस्पॉन्सिबल है। तंत्रिका ऊतक है, बॉडी के अंतर्गत क्या होता है? कंट्रोलिंग सिस्टम का काम करता है। अनेकों प्रकार के tissue जो बॉडी के अंतर्गत फैट tissue है, अनेकों प्रकार के ऊतक रहते हैं अपने शरीर के अंतर्गत। ऊतक का मतलब होता है कोशिकाओं का क्या होता है? ग्रुप होता है।
देखो जंतुओं के अंतर्गत और पादपों के अंतर्गत बहुत सारे अलग अलग प्रकार के बॉडी के अंतर्गत टिश्यूज है। ऊतकों के अध्ययन को क्या कहते हैं? हिस्टोलॉजी कहते हैं। क्या कहते हैं? हिस्टोलॉजी। हिस्टोलॉजी किसको कहते हैं? स्टडी ऑफ टिश्यूज कहते हैं, ऊतक कहते हैं। ऊतक में देखो कोशिकाएं समान या असमान शामिल होती है। ऊतक अपने शरीर में अनेकों प्रकार के फंक्शंस करता है बॉडी के अंतर्गत, कोई डिस्चार्ज करना है, कंट्रोल करना है, कोई कोऑर्डिनेशन करना है। मोस्ट कंडक्टिव tissue होता है वो कौन सा होता है? तंत्रिका ऊतक है, सबसे पहले बनने वाला ऊतक होता है। ऊतक से क्या बनता है? अंग बनता है। और ऊतक के मेन जो यूनिट है काम करने वाली क्या होती है? कोशिका होती है। वेरी इंपॉर्टेंट tissue होता है। इसके अलावा अपन बात करें जैसे पूरा अपना जंतु जगत के अंतर्गत एनिमल tissue है, पादप जगत के अंतर्गत पादप ऊतक है। अब जैसे पादप है, प्लांट्स है, पादपों के अंतर्गत कोई भी पादप है लंबाई में ग्रोथ करता है, सीधा लंबा बढ़ता है, तो लंबाई में बढ़ने के लिए कौन सा रेस्पॉन्सिबल tissue होता है उसके अंतर्गत? बीजोतक। बीजोतक। देखो मेरिस्टेमेटिक tissue, बीजोतक ऐसा ऊतक है जो पादप के अंतर्गत क्या होता है, लंबाई बढ़ाने के लिए रेस्पॉन्सिबल है। और पादप का देखो इसके अंतर्गत अपन बात करें जैसे लंबाई में ग्रोथ होती है, लंबाई बढ़ती है, तो ये तो कौन सी है? प्राथमिक वृद्धि होती है। और गहरे में बढ़ता है तो कौन सी होती है? सेकेंडरी ग्रोथ होती है। पादप का घेरे में बढ़ना कौन सा है? सेकेंडरी। और लंबाई में बढ़ना कौन सा है? प्राथमिक वृद्धि। बीजोत्तक के कारण कौन सी होती है? प्राथमिक वृद्धि। और दूसरी सेकेंडरी मेरिस्टेमेटिक tissue के कारण कौन सी होती है? उसमें द्वितीयक वृद्धि होती है। पादप के अंदर विभज्योतक और स्थायी ऊतक दो प्रकार के होते हैं। मेनली क्या होता है, एक तो क्या होता है विभज्योतक होता है, एक पादप के अंतर्गत क्या होता है, स्थायी ऊतक होता है। स्थायी ऊतक जिसमें डिवीजन की पोटेंशियलिटी नहीं होती है। मेन विभाजन कौन करता है? विभज्योतक करता है। विभज्योतक की कोशिका के अंतर्गत क्या होता है? साइटोकाइनिन, ऑक्सिन, जिबरेलिन, मतलब उसमें हार्मोनल लेवल अच्छा होता है, डीएनए अच्छा होता है, कोशिकाएं एक्टिव होती है, लगातार क्या करती रहती है? डिवीजन करती रहती है। लगातार कोशिकाओं के अंतर्गत क्या होता है? सेल चक्कर, सेल साइकिल क्या होता है? चलता रहता है। और जो ऊतक क्या होता है स्थायी हो जाता है, उसके अंतर्गत क्या होता है? विभाजन की क्षमता नहीं होता है। इसका जो मेन काम होता है क्या, भोजन का संग्रहण करता है, भोजन का निर्माण करने का काम करता है। शरीर के अंतर्गत, पादप शरीर के अंतर्गत क्या होता है, ये स्ट्रेंथ प्रदान करता है, प्लांट की बॉडी को स्थायित्व प्रदान करता है, भोजन का संग्रहण करता है, भोजन का निर्माण करता है। अब स्थायी ऊतकों में अनेकों प्रकार के होते हैं, जिससे क्या होता है, एक तो मृदु ऊतक होता है, मृदु ऊतक, मृदु ऊतक ये प्लांट के अंतर्गत जो मेनली काम करता है, इसका मेन का अनेकों वेराइटीज है, अनेकों टाइप का ये फंडामेंटल tissue है पादप का। पादप के अंतर्गत सबसे मेन आधारभूत tissue कौन सा होता है? फंडामेंटल tissue है, पेरेन्काइमा कहते हैं इसको। इसका मेन काम होता है भोजन का बनाना, भोजन का संग्रहण करने का काम करता है। कौन सा? मृदु ऊतक करता है। और जो भी ऊतक बनते हैं सारे किससे बनते हैं? इस मृदु ऊतक से बनते हैं। और एक पादप के अंतर्गत कौन सा होता है? स्थूल कोणोतक होता है, स्थूल कोणोतक, स्थूल कोणोतक। ये स्थूल कोणोतक है, कोलेनकाइमा है। ये स्थूल कोणोतक या कोलेनकाइमा का जो मेन काम होता है पादप के अंतर्गत, वो पादप को क्या करता है, मैकेनिकल सपोर्ट प्रदान करता है, पादप को यांत्रिकी सहायता प्रदान करता है। पेरेन्काइमा एंड कोलेनकाइमा मतलब मृदुतक व स्थूल कोणोतक दोनों प्रकार के क्या होते हैं, लिविंग tissue है, जीवित ऊतक है। इनका जो मेन जो फंक्शन होता है वो पादप के अंतर्गत क्या प्रदान करना है, एक तो क्या करता है, विभाजन करके नई सेल का निर्माण करता रहता है कंटिन्यूस, और दूसरा स्थूल कोणोत्तक कहता है वो मेनली क्या काम करता है, भोजन को बनाता भी है, संग्रहण भी करता है, प्लस मैकेनिकल सपोर्ट प्रदान करता है। इनकी सेल के अंदर देखो, स्थूल कोणोत्तक की सेल की जो सेल वॉल होती है उसमें मेनली क्या होता है, पैक्टिन और सेलुलोज होता है। पैक्टिन होता है प्लस क्या होता है, सेलुलोज होता है। दो का ही क्या होता है, स्टोरेज होता है। इसमें लिग्निन है, सुबेरिन है, क्यूटिन है, इनका जमाव नहीं होता है। पादप का फंडामेंटल tissue मानते हैं कौन सा, मृदुत्तक। स्थूल गुणोत्तक का मेन काम है मेनली जो शाकीय प्लांट होते हैं उन शाकीय प्लांट के अंतर्गत क्या होता है, स्थूल गुणोत्तक शाकीय प्लांट के अंतर्गत क्या प्रदान करता है, स्ट्रेंथ प्रदान करता है। स्थूल गुणोत्तक शाकीय प्लांट के अंतर्गत क्या प्रदान करता है, स्ट्रेंथ प्रदान करता है, पावर एंड पोटेंसी प्रदान करता है। और ये स्थूल कोणोत्तक क्या होता है, लिविंग ऊतक होता है, जीवित ऊतक होता है। इसके बाद में क्या होता है, दृढ़ोत्तक होता है, स्क्लेरेन्काइमा, दृढ़ोत्तक। और ये दृढ़ोत्तक होता है, ये क्या होता है, डेड होता है, मृत होता है। मृत क्यों होता है, क्योंकि इनकी सेल वॉल के अंतर्गत क्या होता है, लिग्निन है, क्यूटिन है, शुबेरिन है, इनका जमा हो जाता है। और दृढ़ोत्तक डेड होता है, इसका जो मेन काम होता है कि किसी भी प्लांट के अंदर, किसी पादप के अंतर्गत क्या करता है, मेन ये मैकेनिकल सपोर्ट प्रदान करता है। ऐसे प्लांट, ऐसे पादप जो विषम परिस्थितियों में रहते हैं, जो मरुद्भिद है, जो जीरोफाइटिक है, उनके अंतर्गत क्या होता है, ये डेवलप होता है। दृढ़ोत्तक का काम क्या होता है पादप के अंतर्गत, मैकेनिकल सपोर्ट प्रदान करना, यांत्रिक सहायता प्रदान करना। मेन ये पादप के उन पादपों में होता है जो क्या होता है, पादप विषम परिस्थिति में रहता है। और स्थूल कोणोत्तक का काम क्या होता है, ये जीवित है, मैकेनिकल सपोर्ट प्रदान करता है। और मृद्युत्तक का काम क्या होता है, पादप के अंतर्गत क्या प्रदान करना, मैकेनिकल सपोर्ट प्रदान करना। इसके अलावा पादपों के अंदर अनेकों प्रकार के कुछ सिंपल tissue होते हैं, कुछ जटिल tissue होते हैं, कुछ स्पेशल tissue होते हैं, कुछ विशिष्ट tissue होते हैं, स्रावी ऊतक होते हैं। अनेकों प्रकार के पादपों के अंतर्गत जो भी केमिकल्स है पादप के अंतर्गत रिलेटेड, जैसे गोंद है, गम है, कोई श्लेष्मा है, उसका डिस्चार्ज है, उसका काम करने का काम कौन करता है, tissue करता है। पूरी प्लांट की बॉडी के अंतर्गत अलग अलग, जैसे प्लांट के एपिकल पार्ट है, शीर्षक भाग है, देखो प्लांट के जो शीर्षक पार्ट है, एपिकल पार्ट है, चाहे वह रूट है चाहे सूट है। जैसे ये अपने मान लिया कि ये रूट का एपिकल पार्ट है और ये मान लिया अपने सूट का एपेक्स है। जहाँ रूट और सूट के अपेक्स के अंतर्गत क्या होता है, जो tissue होता है, जो ऊतक होता है एपिकल पार्ट के अंतर्गत, वो कौन सा होता है, विभज्योतकी ऊतक होता है। और रूट और सूट के अंतर्गत जो tissue होता है लगातार डिवीजन करके पादप के अंतर्गत ग्रोथ कराता है। ये जो tissue होता है रूट एंड सूट के tissue एपेक्स पार्ट के, वो माइक्रो ऑर्गेनिज्म फ्री होता है, इनमें किसी प्रकार का वायरल और बैक्टीरियल इन्फेक्शन नहीं होता है। तो बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जैसे पिछली बार 1st grade में इसे पूछा था कि कोई भी इसके अंदर का जो प्लांट होता है उस प्लांट के अंदर रूट या सूट अपेक्स को ही क्यों, इस tissue को ही क्यों काम में लेते हैं, इसमें रीजनरेशन पोटेंसी क्यों होती है, क्योंकि ये जो एपिकल tissue है, इस एपिकल tissue के अंतर्गत क्या होता है, हार्मोनल लेवल क्या होता है, अच्छा होता है। इनमें ऑक्सीन है, साइटोकाइनिन है, जिब्रेलिन है, वो क्या होते हैं, अच्छे होते हैं। और इसके अलावा क्या होता है, जो एपिकल पार्ट है, जो अपेक्स भाग होता है, एपिकल पार्ट होता है, उन एपिकल पार्ट सूक्ष्म जीवों से मुक्त होता है, इन्फेक्टेड नहीं होता है, संक्रमित नहीं होता है, इसमें किसी प्रकार का बैक्टीरियल वायरल इन्फेक्शन नहीं होता है। इसका क्या होता है, बहुत इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा देखो पादप के अंतर्गत अपन बात करें, किसी भी प्लांट के अंतर्गत अनेकों प्रकार के tissue होते हैं, स्थूल कोणोत्तक, दृढ़ोत्तक, मृदुत्तक, विभज्योतक, स्थायी ऊतक, अनेकों प्रकार के टिश्यूज है। आपके लेवल में के अंदर देखो टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट है, डिटेल से तो अपन सब्जेक्ट के अंदर बात करें। आपके लेवल में जो क्वेश्चन आता है, जैसे सिस्टोलिथ क्या है, सिस्टोलिथ क्या होता है, सिस्टोलिथ, सिस्टोलिथ क्या होता है, सिस्टोलिथ क्या हो जाता है, कैल्शियम कार्बोनेट के गुच्छे, कैल्शियम कार्बोनेट के गुच्छे जो पादप के अंतर्गत क्या प्रदान करता है, मैकेनिकल सपोर्ट प्रदान करता है। कोई भी पादप है, उस पादप के अंतर्गत जैसे बाहर का tissue है, बाहर का tissue है, इसके ऊपर क्या होते हैं, क्यूटिन है, सुबेरिन है, लिग्निन है, श्लेष्मा है, इसका जमा होता है। इसका जमा क्यों होता है, कारण क्या होता है, पादप के अंतर्गत किसी विषम परिस्थिति, वाष्पोत्सर्जन, प्रकाश, धूप से बचाने के लिए क्या होता है, अनेकों प्रकार के स्राव होते हैं। जैसे कहीं श्लेष्मा का स्राव होता है, कहीं सिलिका का स्राव होता है, कहीं कैल्शियम कार्बोनेट, कहीं कैल्शियम ऑक्सलेट, अनेकों प्रकार के क्या होते हैं, गुच्छे जमा हो जाते हैं, अनेकों प्रकार के मटेरियल जमा हो जाते हैं जो पादप को विषम परिस्थिति से बचाते हैं। पादप के अंतर्गत सबसे एक होता है एपिडर्मल tissue. एपिडर्मल tissue का पादप का काम क्या होता है, जिससे सबसे बाहर की तरफ पादप के अंदर एपिडर्मिस होती है, उसके बाद अपन अंदर की तरफ देखें हाइपोडर्मिस है। पहली कौन सी एपिडर्मिस है परत है, दूसरी कौन सी हाइपोडर्मिस है, और इसके बाद में जनरल कॉर्टेक्स होता है, पूरा ये कॉर्टेक्स है। इसके बाद एंडोडर्मिस है, उसके अंतर्गत अपन बात करें जैसे पेरिसाइकिल है, एंडोडर्मिस है, पेरिसाइकिल है। उसके बाद अपन देखें इसके अंतर्गत जैसे फ्लोएम है, जैसे जाइलम है, तो सेंटर में कौन सा ऊतक होता है? जाइलम ऊतक। देखो पादप के अंदर अपन बात करें, एक एपिडर्मल tissue सिस्टम है, बाहर की एपिडर्मिस है, इसमें रूट हेयर्स होते हैं, रूट एंड सूट दो हेयर होते हैं। इसमें रूट हेयर होते हैं वो क्या होते हैं? एक कोशिकीय होते हैं, और सूट हेयर क्या होते हैं? बहुकोशिकीय होते हैं। दोनों काम क्या होता है? सुरक्षा प्रदान करना है। ये बाहर की जो एपिडर्मिस है, एपिडर्मल tissue सिस्टम का मेन पादप में काम क्या होता है? सुरक्षा का होता है। एक बहुत इंपॉर्टेंट आता है जाइलम। जाइलम देखो जाइलम ऊतक के बारे में बात करें कि एक ऐसा प्लांट के अंतर्गत ऐसा पार्ट है, ऐसा ऊतक है जाइलम। इस जाइलम ऊतक का काम होता है पादप के अंतर्गत खनिज लवण का ट्रांसफर करना। पूरी प्लांट की बॉडी में कहीं भी खनिज है, लवण है, उसका ट्रांसफर कौन सा ऊतक करता है? जाइलम ऊतक करता है। और जाइलम में चार पार्ट होते हैं, ट्रेकिड होते हैं, वेसल्स होते हैं, जाइलम मृदुत्तक है, जाइलम के तंतु होते हैं। और इसमें चारों में से जो जाइलम होता है उस जाइलम पादप को मैकेनिकल सपोर्ट तो प्रदान करता ही करता है। एक असमान कोशिकाओं का बना हुआ क्या होता है? ऊतक होता है। इसके अंतर्गत देखो जाइलम ऊतक के अंतर्गत एक बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आता है। जाइलम ऊतक के अंतर्गत क्या होती है? एक वाहिका होती है, वाहिका, वेसल्स, और वाहिका का पाया जाना इस संपूर्ण जगत के अंतर्गत क्या होता है? एंजियोस्पर्म का विशिष्ट गुणधर्म है। ये वाहिका सिर्फ जगत में एंजियोस्पर्म के अंदर होती है, सब कुछ अपवाद अलग है वो अलग बात है। जाइलम के अंतर्गत मेनली एंजियोस्पर्म का क्या होता है? विशिष्ट गुणधर्म होता है वाहिका का। एक क्या होती है? वाहिनी का होती है, वाहिनी का, वाहिनी का प्लांट के अंतर्गत जाइलम वाहिका और वाहिनी का मिलकर के क्या है, प्लांट के पूरे पार्ट के अंतर्गत क्या होती है? पानी, खनिज लवणों का ट्रांसफर करती है। तो क्वेश्चन आता है कि पादप में कौन सा ऊतक है जो खनिज लवण का ट्रांसफर करता है? कौन सा? जाइलम करता है। जाइलम के अंतर्गत वाहिनी का, वाहिका, जाइलम, मृदुत्तक, जाइलम के तंतु होते हैं। सेंटर में कौन सा ऊतक होता है? जाइलम ऊतक होता है। तो जाइलम प्लांट के अंतर्गत एक बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है, मैकेनिकल सपोर्ट के साथ साथ क्या करता है? पादप को स्ट्रेंथ भी प्रदान करता है, सेंट्रल पार्ट बनाता है। जिससे प्लांट के अंतर्गत बाहर से अपन कट लगाएं, यदि जाइलम को काट दिया तो प्लांट तुरंत क्या हो जाता है? डेथ होता है, क्योंकि खनिज लवण का क्या होता है? ट्रांसफर नहीं होता है। इसके अलावा पादप के अंतर्गत एक ऊतक है फ्लोएम ऊतक, फ्लोएम tissue. और फ्लोएम tissue पादप के अंतर्गत क्या करता है? मेनली पोषक पदार्थ है, भोज्य पदार्थ है, जो खनिज लवण है, सॉरी पोषक पदार्थ है, भोज्य पदार्थ है, जो शर्करा का ट्रांसफर करने का काम कौन करता है? फ्लोएम करता है। ये फ्लोएम के अंतर्गत भी सेम टू सेम जाइलम के समान ये भी क्या होता है? एक प्रकार का क्या होता है? जटिल ऊतक होता है। ये भी क्या होता है? चार मेन चीजों से मिलकर के बना होता है। इसमें चालनी नलिका होती है, सैकोशिका होती है, और फ्लोएम के तंतु होते हैं, और फ्लोएम के अंतर्गत क्या होते हैं? मृदुत्तक होता है। जिसके अंतर्गत इसमें एक इंपॉर्टेंट होती है, जैसे चालनी नलिका है, चालनी नलिका, सिव ट्यूब। देखो ये जो फ्लोएम के अंदर चालनी नलिका कोशिका का पाया जाना इस जगत में एंजियोस्पर्म को विशेष गुणधर्म है। आरबीसी के समान इसमें भी केंद्र क्या हो जाता है, डिसअपियर हो जाता है, किसके अंतर्गत, फ्लोएम की चालनी नलिका कोशिका के अंतर्गत। और ये चालनी नलिका कोशिका प्लांट के अंदर खाद्य पदार्थ के स्थानांतरण में काम आती है और भी बहुत सारे हीलिंग वीलिंग का काम करती है। इसके अलावा इसके अंतर्गत क्या होती है, सहकोशिका होती है। सहकोशिका का पाया जाना क्या होता है, फ्लोएम की टिपिकल प्रॉपर्टीज होती है। और सहकोशिका और चालनी नलिका दोनों एक दूसरे के एक प्रकार की क्या होती है, कंपेनियन सेल और सिव ट्यूब सेल दोनों एक प्रकार की सिस्टर सेल है, क्योंकि डेवलपमेंट के दौरान इसमें केंद्रक नष्ट पियर हो जाता है, आरबीसी के समान बन जाती है, केंद्र गायब हो जाता है सिव ट्यूब सेल के अंतर्गत। और देखो एक तो होती है चालनी नलिका, एक होती है चालनी नलिका कोशिका। चालनी नलिका कोशिका है और चालनी नलिका कोशिका इस जगत के अंतर्गत क्या होता है, एंजियोस्पर्म का क्या होता है, विशिष्ट गुणधर्म है। और इसके अलावा देखो चालनी नलिका, सहकोशिका और कुछ जिम्नोस्पर्म प्लांट है उसके अंतर्गत क्या होती है, सहकोशिका नहीं होती, उसके स्थान पर एल्ब्यूमिन सेल होती है। कौन सी होती है, एल्ब्यूमिन सेल। इसके अलावा इसमें जाइलम मृदुत्तक होता है, जाइलम के तंतु होते हैं जो पादप को क्या करते हैं, मैकेनिकल सपोर्ट प्रदान करते हैं। तो जाइलम और फ्लोएम का ज्यादा क्वेश्चन पूछता है कि पादप के अंतर्गत खनिज लवण का ट्रांसफर संबंधित कौन सा जाइलम है, और खाद्य पदार्थ से संबंधित कौन सा स्थान संबंधित कौन सा होता है, फ्लोएम होता है। तो इस प्रकार अपन ने बहुत सारे मेन मेन बड़े बड़े टिश्यूज़ के बारे में बात की है, जैसे जाइलम ऊतक है, जैसे फ्लोएम ऊतक होता है, जैसे इसके अंदर अपन ने बात की है एपिडर्मल tissue सिस्टम है। प्लांट के अंदर अपन ने बात की है कि इसके अंतर्गत कौन सा, इसके अंदर एपिडर्मल tissue सिस्टम क्या करता है, खाद्य पदार्थ का ट्रांसफर कौन करता है, स्थूल कोणोत्तक कौन सा है, मृदुत्तक कौन सा होता है, दृढ़ोत्तक कौन सा है, सिंपल tissue कौन सा होता है। सिंपल tissue का मतलब जो असमान कोशिकाओं को बना होता है। जटिल ऊतक कौन सा होता है, जो असमान समान कोशिकाओं से बना होता है, जटिल ऊतक है। विशिष्ट ऊतक कौन सा है, जो कुछ मटेरियल का डिस्चार्ज करता है, विशिष्ट ऊतक है। कोलेनकाइमा कौन सा है, स्थूल कोणोत्तक कौन सा है, दृढ़ोत्तक कौन सा है, मृदुत्तक कौन सा है, विभज्योतक कौन सा है, पादप की वृद्धि और विकास लंबाई बढ़ाने के लिए रेस्पॉन्सिबल कौन सा है, सेकेंडरी ग्रोथ कौन सी होती है पादप के अंतर्गत। मेन मेन अपन tissue क्या चीज है जंतुओं के अंदर, जैसे मेन मेन tissue बताया मैंने, तंत्रिका ऊतक क्या है, मांसपेशी ऊतक क्या है, कंकाली ऊतक क्या है, उपास्थि ऊतक क्या है। मेन के अंतर्गत एपिथेलियल tissue क्या होता है, tissue है क्या, tissue का अध्ययन को क्या कहते हैं। तो ये tissue से रिलेटेड दोस्तों इस क्लास के अंतर्गत मैंने हल्का सा सरफेसली बताया है कि tissue क्या होता है, कैसे होता है, कौन कौन से कैसे कैसे क्वेश्चंस आते हैं। आप डिटेल से आप प्लेलिस्ट के अंतर्गत हमारे सब्जेक्ट में जाकर के आप इसको पूरा डिटेल से स्टडी कर सकते हो। Thank you दोस्तों।